नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, मैंने फास्ट रिवीजन की नई सीरीज शुरू की है। इसमें बहुत ही अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे और इस सीरीज में 50 वीडियोज होंगे और इस सीरीज का ये पहला वीडियो है। और फ्रेंड्स, जिनका Dsssb का एग्जाम है उनके लिए तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। पहले के एग्जाम्स में बार बार पूछे गए हैं इस तरह के क्वेश्चंस। और रीट के एग्जाम्स उनके लिए फास्ट रिवीजन में ये लास्ट टाइम में काफ़ी हेल्पफुल होंगे। सारे क्वेश्चन अच्छे अच्छे हैं। तो फ्रेंड्स, पहले क्वेश्चन के साथ शुरू करते हैं। एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई थी? एनसीईआरटी की स्थापना हुई थी 1 सितंबर 1961 की साल को इसकी स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, साक्षर भारत अभियान कब शुरू हुआ था? ये हुआ था 8 सितंबर 2009 को। और इसको याद करने का ट्रिक भी मैं बता देता हूँ। साक्षर से आप याद कर लेना सितंबर, आसानी से याद रख सकते हो। सह सह मिल रहा है साक्षर सितंबर। और आप साक्षर हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि 8 के बाद क्या आता है, 9 आता है, यानी 8 तारीख है और 9 का साल है, 8 सितंबर 2009। आसानी से याद रह जाएगा आपके। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तीसरा, सर्व शिक्षा अभियान एसएसए किस वर्ष शुरू हुआ? 2001 में। 2001 में सर्व शिक्षा अभियान शुरू हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मध्याह्न भोजन योजना मिड डे मील स्कीम कब शुरू हुई थी? ये शुरू हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को शुरू हुई थी मिड डे मील योजना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जन्म के पश्चात, जन्म के समय नवजात शिशु के शरीर में कुल कितनी हड्डियां होती हैं? बोन्स की संख्या कितनी होती है? नवजात यानी जो अभी अभी जन्मा हो, जन्म लेते ही बच्चे के शरीर में हड्डियां होती हैं 270, और उसके बाद हो जाती हैं, देखिए अगले क्वेश्चन में, उसके बाद ये 350 तक पहुंच जाती हैं हड्डियां, हड्डियों की संख्या। और ज़्यादातर बुकों में आपको 300 के आसपास लिखा मिलेगा, यानी तीन सौ, तीन, मैक्सिमम 350 तक पहुंच जाती हैं ये बाद में, जैसे जैसे वो 1 2 3 साल के लगभग होता है। और फिर बाद में वयस्क मनुष्य में, अडल्ट मनुष्य में कितनी हड्डियाँ होती हैं? 206 हड्डियाँ होती हैं। टोटल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? 206। अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, हड्डियों का विकास, बोन्स का विकास हड्डियों से ही रिलेटेड पहले के 3 क्वेश्चन बता दिए हैं मैंने, और ये चौथा क्वेश्चन है, हड्डियों का विकास किस आयु के बाद रुक जाता है? 16 वर्ष की आयु के बाद हड्डियां बढ़नी बंद हो जाती हैं, उनकी ग्रोथ रुक जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस आयु के बच्चे का मस्तिष्क का आकार परिपक्व हो जाता है? 6 वर्ष के आयु के बच्चे का मस्तिष्क का आकार अपना परिपक्व हो जाता है, पूरा आकार ले लेता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 10 का, किस आयु के बालक की मानसिक योग्यता लगभग पूर्ण विकास हो जाता है? 14 वर्ष के बच्चे की मानसिक योग्यता का पूर्णतः विकास हो जाता है। और ये क्वेश्चन आपने सुना देखी हो तो क्रिस मूवी, क्रिस 2, उसमें पहला ही सीन आता है, उसमें ऋतिक रोशन से पूछते हैं कि ऐ-, ऐसा ही क्वेश्चन पूछते हैं, शायद यही क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, तो वो सही जवाब दे देता है। तो वो किसी ने देखी हो ढंग से इस मूवी को तो वो बताए कमेंट में कि ये क्वेश्चन था या दूसरा था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Psychology किस भाषा का शब्द है? Psychology किस भाषा का शब्द है? ग्रीक, ग्रीक यूनानी। ग्रीक यूनानी एक ही नाम है, ग्रीस देश का दूसरा नाम यूनान है, यूनान भी बोल देते हैं, और लैटिन। कई बुक्स में ग्रीक लिखा रहता है, कई में यूनानी, ये तो चलो एक ही है, लेकिन कई में लैटिन लिखा मिलेगा। तो हम दोनों ही ऑप्शन में यदि जौन सा मिलेगा उसी को टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस विद्वान ने कहा था शिशु का मस्तिष्क कोरी स्लेट होता है? कोरी स्लेट होता है, ये कहा था प्लेटो ने, प्लेट। इसमें ट्रिक मैंने बता रखा है, स्लेट स्लेट प्लेट मिला लोगे, स्लेट प्लेट, प्लेट से बन जाएगा प्लेटो। इस तरह से आपके याद रह जाएगा। अगला लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी से पहले शिक्षा का विषय किस सूची में था? उन्नीस सौ छिहत्तर से पहले था राज्य सूची में। और आपके लिए आज का क्वेश्चन है, संविधान की तीन सूचियां होती हैं, इनमें से वर्तमान में शिक्षा किस सूची में है? ये आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि गर्भ में बच्चे का विकास कितने दिन में हो जाता है, इसका आंसर है दो सौ अस्सी दिन। सुरेश रमेश गोटड़ ने सबसे पहले जवाब दिया। और फ्रेंड्स, एक कमेंट आ रहा है प्रवीण मेहता का कि हर वीडियो के अगले वीडियो में आंसर्स बताइए, तो मैं हर वीडियो में बताता तो हूँ और उनके लिए एक और हिदायत है कि वो सुरेश गोटड़ के मैसेज देख ले, ये पूरा लिख के बता रखा है इन्होंने हर वीडियोज़ में। तो फ्रेंड्स, ये वो मैसेज है रीना कुमारी यादव का, जिसके कारण ये सीरीज़ मुझे जल्दी से जल्दी लानी पड़ी। और रीना जी, आप कमेंट में बताएं कि ये सीरीज़ कैसी लगी आपको। और फ्रेंड्स, आपके जो नाम है, अगले वीडियो में मैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वाला वीडियो शाम तक डालूंगा, उसमें सभी के नाम शामिल होंगे इस वीडियो के भी, और ये जो ये इस वीडियो में जो नाम है आपके, ये सभी नाम शामिल होंगे। फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के। ये फास्ट रिवीजन की सीरीज़ है, इसमें क्विकली जल्दी से जल्दी क्वेश्चन दोहराए जाएंगे और दो तीन ही नाम शामिल हो पाएंगे।